अब बढ़े गया अंबिकापूर से खबर है जहांपर स्वास्वंध्री टीयस सिंग देव ने कोविट सेंटर का खाना खाया है मरीजों को दिये जाने वाले भोजन को खाकर उसकी जांच की है भोजन को लेकर लगातार शिकायतें मिल रही थी जिस तरीके से कोविट सेंटर में भोजन को लेकर शिकायतें मिल रही थी अब स्वास्वंध्री टीयस सिंग देव खुद लिजाएजा लेने के लिए निरेक्शन करने के लिए उन्होंने कोविट सेंटर का खाना चखा आप तस्विरें भी देख सकते हैं शिकायत मिलने के बाद स्वास मंत्वी ने सक्ती दिखाई है तो शत्तिसगर में कोविट सेंटर को लेकर उसके भोजन को लेकर लगातार शिकायत मिल रही थी कि अच्छी गुडवत्ता का भोजन यहाँ पर कोविट सेंटर में नहीं दिया जा रहा जिसको लेकर अप स्वास मंत्वी टियस सिंग देव सक्त नजर आ रहे हैं उन्होंने कोविट सेंटर का भोजन खागर देखा इसमें एक सच्चाई है कि किसी भी अस्पताल में और सभाविक है कि अस्पताल का भोजन उतना स्वाद नहीं देता है जितना घर का भोजन देता है यहां मैं विकापूर आया था उस दिन लोगोंने कुछ बातें भी रखें कि भोजन और अच्छा हो सकता है क्या है तो हम लोगोंने चर्चा करके कुशिश की है कि भले घर जैसा भोजन ना कर से दिलवा सके लेकिन जितना अच्छा हो सके अस्पताल के प्रबंदन और परिसर में उतना उसमें सुधार करने की कुशिश करें और उमीद करते हैं कि जो भोजन ले रहे हैं उनको पहले से करेंगे हमारी समवाता दीपक कश्यप से दीपक जिस तरीके से हम देख रहे हैं 36 गड़ में कोविट सेंटर में भोजन को लेकर लगातार शकायत हैं मिल रही थी अब स्वास्त मंत्री टीयस सिंग्देव सक्त नजर आते हैं इस मसले को लेकर जी बिल्कुल बता दू कि चुकी जो अम्भीकापूर सहर है स्वास्त मंत्रे 36 गड़ के जो स्वास्त मंत्री टीयस सिंग्देव है वे यह सर ग्री शहर है उनका और उनको लेकर के लोगों की उमीद रहती है कि जो स्वास्त मंत्री का इलाका है और यहां पर अगर श्वास जिसे लेकर के यह सिंग्देव ने गंभीरता दिखाते हुए आज कोविड ओड़ का भोजन उन्होंने चखा है चकते के साथ उन्होंने यह भी बताया और कहा है कि जो घर का भोजन रहता और अस्पताल के भोजन में काफी फर्क रहता है लेकि उनकी प्रयास रहेगा कि ज भोजन अच्छी गुडवत्ता का नहीं मिल रहा है इन शिकायतों को गंभीरता से देते हुए स्वास्त मंत्री टेस सिंग देव ने खुद ही कोविड सेंटर का भोजन खाया